नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से जय हो अकेडमी में। जैसा कि आपको बताया गया था कि दिवाली के बाद हमारे चैनल पे MPPSC prelims 2019 2019 के लिए रेगुलर क्लासेस शुरू हो रही हैं। वहाँ से हमारी जो सब्जेक्ट के लिए क्लासेज हैं, प्रॉपर सब्जेक्ट की क्लासेस शुरू हो जाएंगी। लेकिन उससे पहले हमारे द्वारा आपको प्रीवियस ईयर पेपर के बारे में जानकारी दी जाएगी, जिसमें हम 2017 और 2018 के प्रीवियस ईयर पेपर पे आपको बताएंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन आए हैं एमपीपीएससी में और क्या उसका नेचर रहा है। इन सब के अलावा रानी मैम की करंट अफेयर की क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, उनके उसके वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो गए हैं, उन्हें आप देख सकते हैं हमारे चैनल की playlist में जाके। इन सब के अलावा आपको और जानकारी देना चाहते हैं, कुछ बातें हैं जो यहाँ पे मैं क्लियर करूँगा। जैसा कि हमारी जो अभी मेंस की क्लासेस चल रही थी, मेंस में हमारे द्वारा आपको ethics, Hindi, geography, polity, world mapping और इन सब की क्लासेस, इन सारे सब्जेक्ट की क्लासेस आपको कराई जा रही थी, इस पे वीडियोज़ आ रहे थे। तो यहाँ पे मैं एक बात क्लियर कर दूँ कि ये वीडियोज़ आपके रेगुलर रहेंगे कब तक, जब तक कि प्रीलिम 2019 का नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है। साथ ही साथ प्रीलिम्स की भी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ पे ये कहने का मतलब है कि मेंस के वीडियोज़ आएंगे लेकिन उनकी संख्या कम होगी, ठीक है। और ज़्यादा झुकाव किस पे होगा, प्रीलिम्स पे होगा, क्योंकि जैसे जैसे प्रीलिम्स की डेट नज़दीक आती जाएगी हमारे द्वारा प्रीलिम्स की तैयारी पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा। और जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाता है मेंस बिल्कुल से बंद कर दिया जाएगा और केवल और केवल प्री के लिए क्लासेस होंगी, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं, आप देख आपने देख लिया होगा ये जो पेपर है ये 2018 का है। ये 2018 का जीएस पेपर सेकंड, यानी कि जिसको बोलते हैं सीसैट, ठीक है ना, जीएस पेपर सेकंड है ये। इसमें हम आज जो इसमें क्वेश्चन पूछे हैं 2018 में क्वेश्चंस आए हैं, उस पर हम इसमें बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि एमपीपीएससी में सिविल सर्विसेज और फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए एक ही प्रीलिम प्रारंभिक परीक्षा होती है, जो दोनों सेवाओं के लिए एक ही परीक्षा होती है, ठीक है। मेंस में अलग अलग हो जाता है, लेकिन प्रारंभिक परीक्षा एक ही होती है, जिसमें मुख्य जो अंतर होता है वो होता है इसका सिलेक्शन प्रोसेस का। जैसे कि प्रारंभिक परीक्षा, अगर हम प्रीलिम्स की बात करें प्री की, तो इसके दो पेपर हैं, फर्स्ट और सेकंड, जीएस वन और जीएस सेकंड। तो सिविल सर्विसेज के जो एस्पिरेंट हैं या सिविल सर्विसेज के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है, वो उनका जो कट ऑफ बनेगा वो पेपर वन के बेस पे बनेगा, ठीक है। यहाँ पे ये बात आपको ध्यान रखना है। और जबकि फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए जिन लोगों ने अप्लाई किया है उनका जो कट ऑफ बनेगा वो पेपर वन और पेपर टू दोनों को मिला के बनेगा। तो यानी कि फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए पेपर सेकंड का उतना ही महत्व है जितना कि सिविल सर्विसेज के लिए पेपर फर्स्ट का है, ठीक है। तो इसको इग्नोर नहीं कर सकते अगर आपने फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए अप्लाई किया है, ठीक है। दूसरी बात और यहाँ पे क्या है जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि अगर हम जीएस पेपर वन की बात करें तो उसमें आप श्योर नहीं हो सकते हैं कि आप 80 जो 80 प्लस लाएंगे या 80 प्लस स्कोर कर ही लेंगे, 80 प्लस क्वेश्चन सही कर लेंगे, उसमें आप श्योर नहीं हो सकते। बट इसमें आप श्योर हो सकते हैं, थोड़ी सी तैयारी से, थोड़ी सी मेहनत से आप इसमें श्योर कर सकते हैं। और कितना श्योर कर सकते हैं, 90 प्लस लाने तक। 90 प्लस के लिए भी आप श्योर कर सकते हैं कि अगर इसमें थोड़ा सा ध्यान दे दिया, क्या क्या पूछा जाता है, थोड़ी सी मेहनत कर ली, सिलेबस लिमिटेड है, तो इसमें आप 90 प्लस इजीली स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको फॉरेस्ट सर्विस क्वालिफाई करना है, फॉरेस्ट सर्विस प्री जो पेपर है, प्रारंभिक परीक्षा जो होती है उसको क्वालिफाई करना है, तो आपको जीएस वन के साथ साथ जीएस पेपर सेकंड को भी उतना ही महत्व देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, ये जो पेपर है इसमें टोटल जो क्वेश्चंस हैं वो हैं हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और टोटल मार्क्स हैं टू हंड्रेड, यानी कि पर क्वेश्चन टू मार्क्स, ठीक। ये आ, पेपर का ओवरव्यू है, यहाँ पे कुछ निर्देश हैं जिनको आप पढ़ के पढ़ सकते हैं अगर पढ़ना चाहें तो। सीधा हम आते हैं क्वेश्चंस पे कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वन बाय वन मैं लास्ट तक आपको क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करूंगा, बताऊंगा आपको कि कौन कौन से सब्जेक्ट से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है आ, उसको मैं पढ़ के सुनाता हूँ। आकाश ने सीधे दक्षिण की ओर चार किलोमीटर की यात्रा की, फिर बाएं मुड़कर उसने सीधे छः किलोमीटर की यात्रा की तथा फिर उसने दाईं ओर सीधे चार किलोमीटर की यात्रा की। अब वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको आप आसानी से कर सकते हैं अगर आपको दिशा का ज्ञान है, थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं तो इसको आसानी से आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मैं बता दूं इसका जो आंसर है वो है सी है, और ये जो आंसर मैं बता रहा हूँ ये आयोग की फाइनल आंसर की के अनुसार मैं आपको आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें मेरा कोई पर्सनल मेरा कोई आंसर नहीं है कि मैं मेरे अनुसार ये है। अगर आगे क्वेश्चंस की बात करें, क्योंकि इसका जो सिलेबस है उसमें निर्णय निर्माण डिसीजन मेकिंग के भी क्वेश्चंस हैं। और अच्छा, यहाँ पे एक बार और मैं क्लियर कर दूँ कि इसका जो सिलेबस है वो ऑलरेडी आपको बता दिया गया है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो playlist में जाइए और प्लीज़ पहले सिलेबस को देख लीजिए, उसके बाद इस पेपर को देखिएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ मैं यहाँ फिर से आपको सिलेबस नहीं बताने वाला हूँ, मैं केवल क्वेश्चंस यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूँगा कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको मैंने बताया पढ़ के कि ये रीजनिंग से है, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो इसे आसानी से कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए, उत्पादन हेतु प्रति यूनिट साठ रुपये की लागत वाली उत्पाद को प्रति माह बारह सौ यूनिट की औसत दर पर बेचा जाता है।
ठीक, तो ये जो इसमें क्या पूछना चाह रहा है, अगर प्रत्येक बार निर्माता, लास्ट लाइन पढ़िए, अगर प्रत्येक बार निर्माता द्वारा तय की गई बिक्री का मूल्य प्रति यूनिट पचहत्तर था तो नए उत्पाद के साथ प्रति माह निर्माता को अतिरिक्त लाभ कितना हुआ। ठीक है, ये भी रीजनिंग का ही क्वेश्चन है, इसे भी आप आसानी से कर सकते हैं। इसका जो आंसर है, मैं इसको आंसर बता देता हूँ आपको, वो है बी छः हज़ार। ठीक है, ये जो आंसर है ये आयोग की फाइनल आंसर की के अनुसार है, फिर से मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक, अभी मैं यहाँ पे सॉल्व करके नहीं बताऊंगा क्योंकि अगर मैं यहाँ पे सॉल्व करके बताता हूँ काफ़ी टाइम कंज्यूम हो जाएगा। तो फिर से मैं बताऊं कि मेरा यहाँ बताने का यही उद्देश्य है कि आपको क्वेश्चन पता चलेंगे किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। अगला देखिए, वो भी एक कारखाने में दस प्रतिशत कर्मचारियों का वेतन इतना है, तीस परसेंट का इतना है, ठीक है, औसत वेतन बताना है, तो ये एवरेज से क्वेश्चन आ गया मैं इसमें। ठीक है, एवरेज चैप्टर, अगर आपको एवरेज का ज्ञान है औसत का तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। अगला देखिए फोर्थ, फोर्थ जो क्वेश्चन है वो है अमन, अनिल और अतुल दस रुपए की लॉटरी टिकट खरीदने के लिए सहमत हैं। अमन रुपये पाँच, अनिल रुपये तीन और अतुल रुपये दो का योगदान करता है। वे इस बात पर सहमत हैं कि यदि वे इस टिकट के साथ कुछ भी जीतते हैं तो उनके योगदान को समान अनुपात में, यहाँ पे ये रेशियो से पूछ लिया है। ठीक, तो जो जनरल क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जिसे बोलते हैं, ठीक है, बेसिक मैथ्स, बेसिक मैथ्स में आपके आठ से दस चैप्टर आते हैं जिनमें कि percentage, average, ratio and proportion, profit and loss और इसके अलावा compound interest and simple interest, compound interest, तो ये सारे चैप्टर जो हैं आपके बेसिक मैथमेटिक्स हैं, इनको आपको जानकारी होनी चाहिए। इतना तो आपको पता ही होता है कि किस तरीके से इन्हें सॉल्व करना है। तो ज़रूर आप, अगर आप फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इन सारे मैथ्स के चैप्टर को आप ज़रूर एक से दो बार इसके क्वेश्चंस को सॉल्व कर लें, प्रैक्टिस कर लें, तो यहाँ आप आसानी से इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अगला फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, रवि के पास राज से डेढ़ गुना पैसा है। अच्छा, इसका जो आंसर है फोर्थ का, आ, मैं आपको आंसर टिक कराते जा रहा हूँ ताकि अगर आप क्वेश्चन बाद में सॉल्व करें यहाँ पे वीडियो देख के तो आप उसे इजीली कर सकें। थर्ड का जो आंसर है वो है ए और फोर्थ का जो आंसर है वो है डी। ठीक है, अगला देखिए फिफ्थ, फिफ्थ भी मैथमेटिक्स से आपका क्वेश्चन है और उसके बाद फिफ्थ का जो आंसर है, मैं यहाँ पे आंसर बता रहा हूँ आपको, फिफ्थ का जो आंसर है वो है सी, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। आप सॉल्व करके देख लीजिएगा, अगर आपका सी आ रहा है तो सही है फिर आपका। ठीक है, अगला देखिए, एक आयत की परिधि सत्तर इकाई है, उसकी क्षेत्रफल जो, उसका जो क्षेत्रफल है वो दो, दो सौ छिहत्तर वर्ग इकाई है, उसके सबसे लंबे भुजा का मान क्या है, ये भी मैथमेटिक्स से है। तो इसका जो आंसर है सिक्स्थ का वो है सी, तेईस इकाई। ठीक है, इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। अगला देखिए, एक टाइम स्पीड से आ गया, टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड से क्वेश्चन आ गया सेवेंथ वाला, कि एक व्यक्ति दो सौ दस किलोमीटर की रफ्तार से वाहन चलाता है, ठीक, तो वह कुल कितनी दूरी, इसमें आपको डिस्टेंस बताना। लास्ट लाइन देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें डिस्टेंस बताना है, दूरी। तो अगर आपने टाइम डिस्टेंस अच्छे से पढ़ा है तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। और सेवेंथ का जो आंसर है वो है डी, दस घंटा। अगर आप कर रहे हैं सॉल्व तो एक बार सॉल्व कर लीजिए, दस अगर आ रहा है आपका तो बिल्कुल सही है। ठीक, ये सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन है, और इसे आप सरल कीजिए।
बेसिक मैथमेटिक्स है। तो ये मैथ से क्वेश्चन थे। मैंने आपको जो वन टू नाइन देख रहे हैं आप, वन से लेके एट तक, सॉरी वन से लेके एट तक, ये मैथ्स शुरू में ये, ये डायरेक्शन से पहला क्वेश्चन था, उसके बाद सिंपल मैथमेटिक्स है जिसमें परसेंटेज से था, उसके बाद रेशियो से था, उसके बाद जो था वो था आ, ये जो क्वेश्चन था ये प्रॉफिट एंड लॉस से था, उसके बाद आयत वाला आ गया, फिर टाइम एंड डिस्टेंस से आ गया, फिर सिंप्लीफिकेशन, यानी कि कुल मिला के चार पांच चैप्टर से यहाँ पे वन टू एट क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब यहाँ से चेंज हो जाता है नाइन टू इलेवन, हाँ आठ का जो जो सॉरी एट्थ का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, इसका जो आंसर है वो है सी जीरो पॉइंट फाइव, आप इसको देख सकते हैं। अच्छा, अब देखिए प्रश्न नंबर नौ से ग्यारह, यहाँ पे निर्देश दिए हुए हैं नाइन टू इलेवन। सबसे पहले आपको क्या करना है, निर्देश ध्यान से पढ़ना है कि वो कहना क्या चाह रहा है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको जवाब देना है। तो पढ़ते हैं निर्देश क्या बोल रहा है। निम्नलिखित शब्दों में से प्रत्येक के लिए एक संदर्भ प्रदान किया गया है। दिए गए विकल्पों में से वह शब्द या वाक्यांश चुने जो तत्संबंधित संदर्भ में शब्द के अर्थ के सबसे निकट है। यानी एक प्रकार से बोल सकते हैं कि आपको उसका क्लोजेस्ट बताना है, जो आपको वर्ड दिया गया है उसका क्लोजेस्ट मीनिंग बताना है, ठीक है, उसी के समान, उसी के जैसा और कौन सा है। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, नाइन्थ जो क्वेश्चन है उसी को पता चल जाएगा आपको। असुधार्य, यानी कि जेल में एक साल बिताने के बाद, उसके बाद वाक्यांश दिया गया है, जेल में एक साल बिताने के बाद वह आदमी असुधार्य रहा। तो इसमें आपको मीनिंग बताना है, इसके क्लोजेस्ट मीनिंग कौन सा है इन चार में से, असुधार्य के सबसे नजदीक कौन सा वर्ड है। पहला असंशोधनीय, दूसरा पछतावा करता हुआ, सुधार योग्य या फिर अनुपाती। ऑब्वियसली आप अगर इसको रिजेक्शन बेस पे करें तो अनुपा अनुतापी तो नहीं होगा, सुधार योग्य भी नहीं होगा और पछतावा करता भी नहीं होगा। क्या है भाई, असंशोधनीय है इसमें, ठीक, यानी कि वो जेल में एक साल तो उसने बिताया लेकिन वो सुधरा नहीं, जैसा था वैसा ही रहा। तो इजीली आप कॉमन सेंस अगर यूज करेंगे तो इसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे पैटर्न चेंज हो गया क्वेश्चन का, मैथ्स थी, अब यहाँ पे क्लोजेस्ट मीनिंग आपको पूछ लिया शब्द का, ठीक। अगला क्वेश्चन भी इसी पे बेस्ड है, टेंथ क्वेश्चन, देखिए इसे। बेतरतीब, यानी कि लंबे समय तक काम करने के बाद पुलिस अधिकारी थक गया और बेतरतीब हो गया। वैसे ही है जैसा नाइन्थ क्वेश्चन था, इसमें भी आपको उसके सबसे नज़दीक कौन सा वर्ड हो सकता है, तो इसका जो आंसर है वो है सी, टेंथ का वो है मलिन, ठीक है। अगला देखिए उपेक्षापूर्ण, वैसे ही है जैसा कि दसवां क्वेश्चन है, तो वैसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं अभी वन बाई वन। इसका जो टेन इलेवेंथ का जो आंसर है वो है डी, ठीक है। हम आगे देखेंगे जहाँ से क्वेश्चन चेंज होता है पैटर्न, वहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। ट्वेल्व देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भाव दिखाता है कि आप सुन रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे फिर आपको कॉमन सेंस यूज करना है, बताना है भाई कि कौन सा भाव बता रहा है कि आप सुन रहे हैं किसी को। पहला, वक्ता की ओर ध्यान नहीं देना, ये तो नहीं हो सकता ऑब्वियसली कि जो बोलने वाला है उसकी ओर आप ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो ये रिजेक्शन बेस पे आप इसे कर सकते हैं, हटा देंगे। डी देखिए, खिड़की से बाहर देखना, अब कोई समझा रहा है तो खिड़की से बाहर देखेंगे नहीं, तो ये भी हटा हटा सकते हैं आप। फ़ोन पर ईमेल जांचना जबकि वक्ता बात कर रहा हो, तो ये भी नहीं है कि आप उसको सुन नहीं रहे हैं। तो अब बचा क्या है इसमें, अगर रिजेक्शन बेस पे आपने तीन हटा दिए तो एक ही बच रहा है, वो है बी, सिर हिलाना और आंख से संपर्क करना, यानी आई कांटेक्ट, यानी आप जैसे सुन रहे हैं तो उसके साथ आई कांटेक्ट होना चाहिए और सिर हिलाना। तो ये इसका आंसर जो है ट्वेल्थ का वो है बी। यहाँ पे यह थर्टीन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा, यहाँ पे क्वेश्चन चेंज हो गया, ठीक है। अब आपको क्लोजेस्ट मीनिंग नहीं बताना है, आपको क्या बताना था कि भाव बताना था कि आप सुन रहे हैं, यानी कि आपको अपने कॉमन सेंस के अनुसार इसमें आंसर देना है। अगला देखिए, निम्नलिखित में कौन सा एक संपर्क कौशल नहीं है, यानी कि जो इंट्रैक्शन होता है ना किसी के साथ, तो उसमें ये उसमें नहीं आता है कि आप नहीं लगता है इसे, इसमें से जो चार ऑप्शन दिए हैं तो उससे ये हिंट नहीं जाती है, उससे ये संकेत नहीं मिलता है कि आप किसी के साथ संपर्क कर रहे हैं। तो आपको यहाँ ये बताना है कि इनमें से कौन सा वो ऑप्शन है जिससे आप बता सकते हैं कि ये संपर्क कौशल का हिस्सा नहीं है। सुनना, बिल्कुल आप यानी सुन रहे हैं किसी को तो संपर्क में है, बोल रहे हैं तो भी, हाथ लहरा रहे हैं तो आप संकेत दे रहे हैं, लेकिन अगर आप तैर रहे हैं तो कहीं नहीं किसी भी तरह से संपर्क कौशल का हिस्सा नहीं हो सकता है। कौन सा? तैरना, यानी थर्टीन का सी। फोर्टीन देखिए, आप एक आतंकवादी हमले के बारे में सुनते हैं। अब देखिए यहाँ से आ, ये ये भी भाव पे ही क्वेश्चन है, ठीक है, यानी कि आप ऑब्जर्व कैसे करते हैं चीज़ों को, यहाँ पे ये पूछने की कोशिश हो रही है एग्जामिनर द्वारा। फोर्टीन क्वेश्चन पढ़िए तो कि आप एक आतंकवादी हमले के बारे में सुनते हैं और बहुत ही भयाक्रांत होते हैं आप, तो आप कैसे देखेंगे अगर आपने कभी ऑब्जर्व किया हो, ठीक है, अपने आप को खुशी के टाइम कब कोई ऐसी बात हुई हो जब आप खुश हो जाते हो, कभी डर जाते हो, ठीक है, तो ये ऑब्जर्वेशन है, डे टू डे ऑब्जर्वेशन है। अगर आप इसको ऑब्जर्व करते हैं तो आप इजीली इसको तुरंत कर देंगे। जैसे कि मैं बताता हूँ आपको, तो भाई आपने सुना आतंकवादी हमले के बारे में, तो आप क्या होंगे, प्रसन्न तो होंगे नहीं, बिल्कुल भी नहीं कि हम प्रसन्न हो रहे हैं, तो ये तो ये नहीं होगा अगर रिजेक्शन बेस पे देखें, ठीक है। अनजान भी नहीं बन सकते हैं कि हमें कुछ पता ही नहीं है, मुदित भी नहीं हो सकते, पता क्या भयातुर, यानी कि किस तरीके के आप भयातुर टाइप के दिख सकते हैं, ठीक है। तो ये खुद के ऑब्जर्वेशन पे है कि आप किस तरीके से चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं अपने आसपास। अब फिर से यहाँ पे क्वेश्चन का पैटर्न चेंज हो रहा है, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया। देखिए अब अगला क्या पूछ रहा है वो, सबसे उपयुक्त विकल्प के साथ रिक्त स्थान भरें। आपको बताना है कि यहाँ पे मोस्ट सूटेबल वर्ड कौन सा है जो इस सेंटेंस को पूरा करता है। फिफ्टींथ पढ़िए जरा, इसमें है माफी पत्र लिखते समय आपको मुख्य रूप से डैश पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। अब आपको सोचना है थोड़ा, डी देखिए, अगर रिजेक्शन बेस पे देखें, पत्र के फॉन्ट किस तरीके से आप लिख रहे हैं इस पे ध्यान देना, बिल्कुल नहीं देना है। माफ़ी पत्र लिख रहे हैं तो किस तरीके फॉन्ट छोटे हैं, अक्षर बड़े हैं, क्या है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। समस्या ये भी नहीं होगा। इसमें जो मोस्ट सूटेबल है वो समस्या निवारण। अब किसी के साथ आप किसी को लिख रहे हैं माफ़ी के बारे में, तो ऑब्वियसली आप उस प्रॉब्लम को निपटाने के लिए वो लिख रहे होंगे कैसे भी करके, तो आप किस पे ज़्यादा ध्यान देंगे, आपका उसी पे ध्यान होगा जो समस्या है, उसी पॉइंट पे ध्यान होगा जो समस्या का निवारण करेगा। तो इसका सही आंसर है समस्या निवारण। अगला देखिए, फिर से वही है, सेम क्वेश्चन है, थोड़ा सा आप सोचिए, आसानी से आप कर पाएंगे, ठीक है। तो ये मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, इनके मैं आंसर आपको बता देता हूँ, तो आप ऑब्जर्व कर लीजिएगा, सोचिएगा कि ये सही है कि नहीं, आंसर मैं ज़रूर बता देता हूँ। सिक्सटीन का जो आंसर है वो है डी और सेवनटीन्थ का जो आंसर है वो है ए, ठीक है। अब आप इनको सोचिएगा थोड़ा सा और करिएगा। अगला देखिए, अब यहाँ पे क्वेश्चन चेंज हो रहा है, ठीक है। अभी तक क्या था कि आपको सूटेबल वर्ड बताना है और उस सेंटेंस को पूरा करना है, लेकिन अब क्वेश्चन चेंज हो गया एटीन्थ से, अब यहाँ से क्वेश्चन चेंज हो गया, अब वो ये डिसीजन मेकिंग यानी कि निर्णय निर्माण के क्वेश्चन आ गए हैं कि आप किस तरीके से डिसीजन लेते हैं अगर कोई आपके सामने इंसिडेंट होता है, अगर कोई आपके सामने घटना घटती है तो आप उसे किस तरीके से सॉल्व करते हैं, ये आपके डिसीजन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो पढ़िए क्वेश्चन। आप अस्पताल के सामने आप अस्पताल के सामने की मेज पर रिसेप्शनिस्ट हैं, आपातकालीन दुर्घटना का एक मामला कुछ लोगों द्वारा लाया जाता है, आप क्या करेंगे, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद कुछ सेकंड के लिए सोचना है, ठीक है। जल्दी से आंसर नहीं पढ़ना है कि जल्दी से देख के और बुला लें और वो सॉरी देखें और जल्दी से आप टिक करके आगे बढ़ें। सोचिए क्या है। तो अगर आपने क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लिया है तब फिर आप वन बाई वन ऑप्शंस पे आइए। पहला क्या करेंगे आप, पहले प्रवेश प्रक्रिया को पूरा करेंगे और फिर ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर को बुलाएंगे। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन को फिर से देखना है, मामला क्या है भाई, इमरजेंसी का है, आपातकालीन है। तो जब आपातकालीन मामला है तो इमीडिएट उसको उपचार की जरूरत है। तो इमीडिएट के लिए आप सबसे पहले ये तो करेंगे नहीं भाई कि पहले प्रक्रिया पूरी कर लें, तो ये नहीं हो सकता है, ठीक है। दूसरा, ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर को बुलाएंगे, साथ साथ प्रवेश प्रक्रिया को प्रारंभ करेंगे। ये थोड़ा सा तार्किक हो सकता है, बट यहाँ पे फिर दुर्घटना का मामला है, ठीक है ना, यहाँ पे दुर्घटना का मामला है तो यहाँ पे पुलिस को भी आपको इन्फॉर्म करना जरूरी होता है इसके साथ साथ, ठीक है। तो ये कंप्लीटली सही नहीं है, इसमें एक्चुअली डिसीजन मेकिंग में ऑप्शन गलत नहीं होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सही कौन सा है हमें उस पर ध्यान देना होता है, ठीक है।
तो हम इसको गलत नहीं बोल सकते, पहले को भी गलत नहीं बोल सकते, लेकिन सबसे ज़्यादा अपन को सटीक ज़्यादा एकदम जो सब सबसे सही है उसी पे टिक करना है। तो अभी इसको आप स्किप करें, आगे बढ़ें। पुलिस को सूचित करेंगे और पुलिस के आने के लिए प्रतीक्षा करें, ये भी तो बिल्कुल नहीं कर सकते कि वे हम वेट करें, क्योंकि यहाँ पे इमरजेंसी है। अब डी देखिए कि ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर को बुलाएंगे, पुलिस को सूचित करेंगे और साथ ही साथ प्रवेश प्रक्रिया को आरंभ करेंगे। ये सबसे ज़्यादा तार्किक लग रहा है अगर आप इसको सोचेंगे तो। यही इन चार में, इन चार ऑप्शन में जो सबसे ज़्यादा तार्किक है वो यही है कि भाई सबसे पहले आप डॉक्टर को बुलाएं, तो इसके साथ साथ आपातकालीन समस्या से पहला जो स्टेप है वो पूरा होगा, पुलिस को सूचित करें दूसरा स्टेप, फिर प्रवेश प्रक्रिया को आरंभ कर दें, तो बिल्कुल सही, यानी कि एटीन्थ का फोर है। अब यहाँ पे जो अगले क्वेश्चंस आने वाले हैं वो सारे नाइनटीन्थ हो गया, ठीक है, पढ़िए आप क्वेश्चन को, ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी वन हो गया, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर, ठीक है। इनके आंसर मैं आपको बता देता हूँ वन बाय वन ताकि आपको पता चले। तो नाइनटीन का जो आंसर है वो है सी, ठीक है, नाइनटीन का आंसर है सी। ट्वेंटी का जो आंसर है वो है बी, ठीक है, बी। अगर आपको किसी में प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। ट्वेंटी वन का जो आंसर है वो है ए, ठीक है। ट्वेंटी टू का जो आंसर है ट्वेंटी टू, ये है सी, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का जो आंसर है वो है सी। ट्वेंटी फोर का जो आंसर है वो है डी। देखिए मैं यहाँ पे अगर मैं सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करना शुरू कर दूं, बताना शुरू कर दूं, तो वीडियो एक घंटे से ज़्यादा का हो जाएगा। यहाँ पे मेरा पेपर को आपके सामने लाने का उद्देश्य यही है कि आपको टाइप ऑफ क्वेश्चंस पता चले कि कितने प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तीन चार प्रकार के क्वेश्चन मैं अभी तक डिस्कस कर चुका हूँ। ये डिसीजन मेकिंग का था, पहला मैंने आपको विद एग्जांपल समझाया, अब सारे आपको आ, सोचना है और उसके आंसर अपने अनुसार लगाने हैं, ठीक है। फिर से वही ट्वेंटी फिफ्थ क्या करेंगे आप, तो ट्वेंटी फिफ्थ का जो आंसर है, आ, इसका जो आंसर है वो है डी, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स देख लीजिए, ट्वेंटी सिक्स का जो छब्बीसवें का जो आंसर है वो है सी। सत्ताईसवा सत्ताईसवें का जो आंसर है वो है बी, ठीक है। करिए आप इन सारे क्वेश्चंस को करिए। अब यहाँ से फिर से क्वेश्चंस का पैटर्न चेंज हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन चेंज है, क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ मैं। एक कूट भाषा में यदि टी I N Y को आर जी एल डब्ल्यू के रूप में लिखा जाता है तो उसी भाषा में जेब्रा यानी Z E B R A किस रूप में लिखा जाएगा। फिर से क्वेश्चन रीजनिंग का आ गया है, ठीक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा लॉजिक इसमें लगा है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आर के बाद इसमें आर के बाद एस छोड़ के टी आया है, जी के बाद एच छोड़ के आई आया है, फिर ऐसे ही एल के बाद के छोड़ के एन एल के बाद एम छोड़ के एन आया है और डब्ल्यू के बाद एक्स छोड़ के वाई आया है। तो वही वाला रूल जेब्रा में फॉलो करना है और उसका आंसर बताना है। करिए आप इसे। तो इसका जो आंसर है वो है बी। ठीक है, मैं आंसर बता देता हूँ। तो इसी तरीके से ये अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन और इसका जो आंसर है वो है ए, सेम उसी पे बेस्ड है। ये सारे क्वेश्चन वैसे ही हैं। ठीक, ये भी देख लीजिए, इसमें आपको बताना है कि कौन सा लॉजिक इसमें फिट हुआ है, उस लॉजिक के हिसाब से आगे वाला पद बताइए थर्टी वाले में। तो तीसवें का जो आंसर है वो है सी, फोर हंड्रेड। ठीक, इसी प्रकार थर्टी वन, थर्टी वन का जो आंसर है वो है ए, ट्वेंटी सेवन। थर्टी टू, अब ये देखिए फिर से आपकी रीजनिंग है कि भाई ढाई सौ छात्रों की एक कक्षा में नब्बे परसेंट छात्रों ने राजू के नीचे रैंक किया है, राजू के ऊपर कितने छात्रों ने, तो ढाई सौ का नब्बे परसेंट निकालिए, जो बचेगा वो राजू के ऊपर किया है, तो इसका जो आंसर है वो है बत्तीसवें का बी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किस प्रकार से और पैटर्न चेंज हो रहा है, क्या क्वेश्चंस का क्या पूछ रहा है। और थर्टी थ्री, तैंतीसवां क्वेश्चन देख लीजिए, इसका जो आंसर है वो है डी। ठीक, उसके बाद थर्टी फोर है, थर्टी फोर का जो आंसर है वो है बी। ठीक है, थर्टी फाइव देखिए, मैं आंसर इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर आप सॉल्व करें तो आपको पता चले कि इसका आंसर ये था, अगर वैसे ही वही आंसर आ गया तो बिल्कुल सही है आपका। और पैंतीस, थर्टी फाइव, इसका जो आंसर है वो है सी। आगे देखिए थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का जो आंसर है वो है सी। अब ये देखिए थर्टी सेवन से फोर्टी वन यहाँ पे चेंज हो गया है। अब अनसीन पैसेज आ गए हैं। ठीक, आपको एक पैसेज दिया जा रहा है, उसी पैसेज के क्वेश्चंस होंगे कुछ, जो आपको आंसर लगाने हैं वो इसी में से देख के लगाने हैं। पढ़िए आप इसे, तो इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे। एक आपको पैसेज दे दिया जाएगा अनसीन पैसेज, उसमें आपको जानकारी देखनी है क्या क्या उसमें बता रहा है, उसके अकॉर्डिंग आपको ये देखिए थर्टी सेवन से फोर्टी वन, उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें आंसर लगाने हैं। मैं आपको आंसर बता देता हूँ, आप पैसेज को पूरा पढ़िएगा। ठीक है, पॉज कर लीजिएगा अगर पॉज करना चाह रहे हैं तो वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा और फिर आगे उसी के अकॉर्डिंग आंसर देख लीजिएगा। तो थर्टी सेवन का जो है वो है डी, थर्टी एट का, थर्टी एट का आंसर है डी, इसका भी डी है। थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का आंसर है सी, और फोर्टी, फोर्टी का आंसर है बी, और फोर्टी वन, फोर्टी वन का आंसर है ए।
आगे बढ़ते हैं, आगे फिर से एक और अनसीन पैसेज 42 टू 46, आपको एक लेखांश दिया गया है, उसी पे बेस्ड हैं 42, 42 से लेके 46 तक जो क्वेश्चन है वो इसी लेखांश पे बेस्ड हैं। तो आपको आंसर कहाँ से लगाने, इसी को पढ़ के बड़ा ही सिंपल आता है, ठीक है, आसानी से आप सारे क्वेश्चन बिल्कुल सही कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे आंसर बता रहा हूँ, आप अगर करना चाहें तो इसे कर सकते हैं। 42 का जो आंसर है वो है सी, और 43 का जो आंसर है वो है ए, 44 का जो आंसर है वो है बी, बी है इसका आंसर, और 45 का जो आंसर है वो है सी, ठीक है। आगे देखते हैं, एक और है 46, इसी पे आधारित है, इसी अनसीन पैसेज पे। तो 46 का जो आंसर है वो है सी, इसका भी सी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, 2018 में जो MPPSC ने जीएस पेपर सेकंड में भी कुछ सामान्य ज्ञान के जीके के क्वेश्चन पूछ लिए थे, ठीक, अभी तक ऐसा नहीं था, लेकिन उसमें अब जीके के भी क्वेश्चन डाल दिए हैं दो तीन, तो उसको देख लीजिए। भारत सरकार ने स्वच्छ गंगा नामक कार्यक्रम शुरू किया, क्योंकि क्यों किया भाई स्वच्छ गंगा? गंगा एक पवित्र नदी है, भू ये ठीक है, ये आपको बिल्कुल सही आंसर देना है। तो पहले आप सारे ऑप्शंस को ध्यान से पढ़िएगा। गंगा एक पवित्र नदी है, दूसरा दूषित गंगा जैसे संक्रामक रोग फैल सकता है, तीसरा भूजल पीने के लिए नहीं इस्तेमाल किया जा सकता, और चौथा इससे अधिक पर्यटकों को आकर्षित किया जा सकता है, ठीक है। ऑब्वियसली स्वच्छ गंगा की अगर बात चल रही है तो उसके पीछे सबसे बड़ा जो कारण होगा वो यही होगा, ठीक। तो इसका आंसर क्या है 47 का बी। इसी प्रकार ये आगे के कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको आप सॉल्व कर लीजिएगा। आंसर मैं बता देता हूँ आपको, वन बाय वन बताता हूँ। 47 का जो आंसर है वो है बी, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे सारे आपको बताने लगा, सारे ऑप्शंस आपको वन बाय वन समझाने लगा तो काफ़ी वीडियो लेंदी हो जाएगा। अगर आपको कोई डाउट है, फिर से मैं वही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अगर कुछ बताना चाह रहे हैं, कुछ डाउट है तो आप वहाँ पूछिएगा, आपको जानकारी दी जाएगी। 48 का जो आंसर है वो है ए, ठीक। 49 का जो आंसर है वो है ए, और 50 का जो आंसर है, देखिए 50 जो क्वेश्चन है ये बोर्ड द्वारा फाइनल आंसर की में इसको डिलीट कर दिया गया था 50 को, तो इसको आप छोड़ दीजिए क्योंकि कोई बताने का मतलब नहीं है। अगर आपको फिर भी सॉल्व करना है तो कर सकते हैं। 51 का जो आंसर है वो है सी, फिर से उसी पे है। कूट भाषा में यदि किसी को फ्रेंड को H U M J T K लिखा जाता है तो उसी भाषा में भोपाल को किस रूप में लिखा जाएगा? तो आप इस के पीछे लॉजिक देख लीजिए कौन सा इसमें रूल फॉलो हो रहा है। उसी रूल को जो फ्रेंड को ये वाला लिखने में रूल फॉलो हुआ है वही रूल फॉलो करके भोपाल को आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। और 51 का जो आंसर है वो है सी।
फिफ्टी टू पढ़िए आप क्वेश्चन, पांच लोग किराए पर लेने वाले मकान की कीमत समान रूप से साझा करते हैं, यदि एक व्यक्ति इस समझौते से हट जाता है तब शेष बचे लोग इस मकान के पूरे किराए को समान रूप से साझा करते हैं, स्थिति में शेष व्यक्तियों का हिस्सा कितना होगा। ठीक है, मैथमेटिकल क्वेश्चन है, इसका जो आंसर है फिफ्टी टू का वो है बी। आगे देखते हैं, फिर से वही सारे क्वेश्चंस हैं। ठीक, आपको इनको ये पजल आपको दिया गया है, इसको सॉल्व करना है, करिए आप सॉल्व, बताइए इसका क्या आंसर है। मैं और आपके आप अपने आंसर को मैच करिए। मैं इसका आपको आंसर बता देता हूँ, इसका जो आंसर है वो है डी फिफ्टीन। ठीक है, अब आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, देख लीजिएगा आपका आ रहा है फिफ्टीन, कौन सा लॉजिक लग रहा है। फिर से इसमें जीके के कुछ क्वेश्चंस डाले गए थे, उसी जीके के क्वेश्चंस में ये जो पहला है, भारत द्वारा चाबहार बंदरगाह के विकास का क्या महत्व है। ठीक है, फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर का जो आंसर है वो है सी। ठीक है, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव का जो आंसर है वो है डी। ठीक, इसी प्रकार फिफ्टी सिक्स पढ़िए आप इसे, फिफ्टी सिक्स का जो आंसर है वो है बी। ठीक है, और फिफ्टी सेवन का जो आंसर है वो है बी, फिफ्टी सेवन का भी क्या है, बी है। आगे देखिए फिफ्टी एट, भारत में मतदान का अधिकार क्या है भाई, इसका आंसर है डी, कानूनी अधिकार है, ये एक मतदान का अधिकार कानूनी अधिकार है। इसी प्रकार फिफ्टी नाइन है, तो ये जीके क्वेश्चन है, फिफ्टी नाइन का है सी। ठीक है, सिक्सटी, अब फिर से यहाँ से चेंज हो गया है। ठीक, अब यहाँ से फिर से क्वेश्चन का पैटर्न चेंज हो गया है। अब इसमें ब्लड रिलेशन, जो रीजनिंग का एक चैप्टर है ब्लड रिलेशन, उससे क्वेश्चन पूछ लिया है सिक्सटी, तो साठ में का जो आंसर है वो है बी। आसानी से आप कर सकते हैं। ठीक है, अब फिर से देखिए यहाँ समझने वाली बात क्या है, सिक्सटी वन से देखिए तो इसमें जो क्वेश्चन है ये पूर्व धारणा पर बेस्ड है, यानी एजम्पशन बेस्ड। इसमें क्या होता है बेसिकली, आपको एक कथन दे दिया जाएगा, एक स्टेटमेंट दिया जाएगा और उसके नीचे दो या तीन पूर्व धारणाएं दी जाएंगी। पूर्व धारणा वन जैसे देखिए इसमें पूर्व धारणा सेकंड, इसी प्रकार के क्वेश्चन हैं। अब जैसे सिक्सटी वन, सिक्सटी टू सारे इसी प्रकार के क्वेश्चन हैं, इनमें से एक समझ लेते हैं कैसे। तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट है, क्या है कि कक्षा में एक भौतिक विज्ञान के शिक्षक ने एच सी वर्मा द्वारा लिखित कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स की एक प्रति रखने के लिए घोषणा की, दे दिया स्टेटमेंट। दो एजम्पशन दिए गए हैं, यानी कि पूर्व धारणा है। ये स्टेटमेंट देने से पूर्व क्या उसका पूर्व धारणा रही होगी कि ये उसने बोला, तो ये आपको सोचना है। ठीक है, अब आपको पास्ट में जाना है। तो भाई अगर वो प्रति रखने के लिए बोल रहे हैं तो किताब अच्छी तरह से लिखा है, ये हो सकता है बिल्कुल कि किताब अच्छी तरह से लिखा हो, वो अच्छा किताब हो।
दूसरा पूर्व धारणा क्या हो सकती है कि प्रत्येक छात्र या किताब खरीदने में समर्थ है। क्या ये हो सकता है? नहीं हो सकता है कि प्रत्येक छात्र, ऐसा भी हो सकता है कि कोई छात्र किताब खरीदने में समर्थ ना हो फिर भी वो बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसमें सही पूर्व धारणा क्या है कि भाई किताब अच्छी तरह से लिखा हो, यानी कि इसका जो आंसर है वो है पूर्व धारणा एक ही प्रभावशाली है जबकि दूसरी नहीं है, आंसर है ए, ठीक है। दूसरी इसलिए नहीं है क्योंकि ये पूर्व धारणा नहीं हो सकती, हो सकता है कई छात्र ऐसे हों जो किताब खरीदने में समर्थ ना हो। चलिए इसी प्रकार के क्वेश्चन हैं, सारे पूर्व धारणा पे बेस्ड हैं बेस्ड हैं। तो इसमें सिक्सटी थ्री का जो आंसर है वो है बी। मैं सिक्सटी थ्री आंसर आपको बता दादा सारे आ, कराते जा रहा हूँ और आप अपना दिमाग लगा के बताएं कि इसमें कौन सा सही है। सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर का जो आंसर है वो है सी। सिक्सटी फाइव का जो आंसर है वो है ए। सिक्सटी सिक्स का जो आंसर है वो है ए। अच्छा, यहाँ से चेंज हो गया है, ठीक है। ये पूर्व धारणाएं जो अभी तक क्वेश्चंस आ रहे थे सिक्सटी फाइव और सिक्सटी सिक्स से चेंज हो गया है, यहाँ से क्वेश्चंस बदल गया है। फिर से आपको बताना है, रीजनिंग के ही क्वेश्चंस हैं तो इसमें आपको बताना है कि क्या इसका आंसर है। तो मैं यहाँ पे आपको आंसर बता देता हूँ, सिक्सटी सिक्स का ए है। फिर से यहाँ पे क्वेश्चन सेम चेंज हुआ है। युग्म पहले और बाद निम्नलिखित में से किससे ठीक से संबंधित है, बताइए। जैसे प्रथम है तो द्वितीय, ये बिल्कुल जो है पहले और बाद में क्या आता है, भूतकाल, वर्तमान काल, ऐतिहासिक, समकालीन, पूर्वाधिकारी और उत्तराधिकारी। तो इसमें आपको बताना है कि पहले और बाद कौन सा ठीक तरीके से संबंधित है। तो इसका जो आंसर है वो है पूर्वाधिकारी और उत्तराधिकारी, यानी कि डी। अगला देखिए सिक्सटी एट, इसका सिक्सटी एट का जो आंसर है वो है सी, ठीक है, सी इसका आंसर है। पढ़ लीजिए आप क्वेश्चंस को। सिक्सटी नाइन, इसका जो आंसर है बी। घर पर भोजन करना हमेशा बेहतर विकल्प होता है क्योंकि होटल का भोजन, ठीक है, सारे कॉमन सेंस पे बेस्ड हैं, अस्वास्थ्यवर्धक और बहुत मसालेदार होता है, ठीक, इसका आंसर ये है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। देखिए ये आ, फिर से रीजनिंग डायग्राम आपको दिए गए हैं, यहाँ पे पजल्स आपको दी गई हैं, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है आ, ये इसमें आपको बताना है कि इसमें इस क्वेश्चन मार्क, जो क्वेश्चन मार्क यहाँ पे लगाया गया है ये इसमें कौन सी आ, ये उत्तर आकृति दी गई है, एक दो तीन चार, इनमें से कौन सी सही है, सूटेबल होगी, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ सेवेंटी का जो आंसर है बी, ठीक है। सेवेंटी वन फिर से बताइए इसमें कौन सा अलग है, बताइए कौन सा, इसमें तीन में एक ही रूल फॉलो हो रहा होगा सेवेंटी वन में, और एक कोई ऐसा होगा जिसमें वो सेम रूल फॉलो नहीं हो रहा होगा, तो आपको पहचानना है। तो सेवेंटी वन इसका जो है वो है बी, ठीक है। फिर आपको ये बॉक्स दिए गए हैं, बॉक्स में ये जो क्वेश्चन मार्क यहाँ पे दिया गया है इसमें बताना है आपको कौन सा फिल होगा। बताइए इसमें कौन सा फर्स्ट और सेकंड में बॉक्सेस में वही रूल फॉलो करते हुए थर्ड में भी वही रूल फॉलो करना चाहिए। तो इसमें आप दिमाग लगाइए, बताइए। इसका मैं आंसर बता देता हूँ कि बी है। अब बताइए इसमें बी कैसे आया, ये आपको बताना है।
इसी प्रकार 73, इसमें कौन सी क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पे कौन सी इन चार में से आकृति जो है वो फिट होगी और रूल को फॉलो करेगी, तो 73 का जो है वो है डी है। इसी प्रकार 74 है, तो 74 में भी वही कि भाई यहाँ पे क्या आएगा, तो कौन सी उत्तर आकृति आएगी इन चार में से, तो इसका आंसर है बी। सोचिए बताइए कैसे। 75, 75 का है ए, दो सौ तिरासी। 76 देखिए, 76 का जो है बताना है भाई कितने आयत मौजूद हैं, ठीक है। इसकी भी सबकी एक ट्रिक होती है, लॉजिक है, अगर आपने पढ़ा हुआ है तो आप आसानी से इसको कर सकते हैं। इसका आंसर है डी, 40 इसमें आयत हैं, आप इसको काउंट कर सकते हैं। और फिर से देखिए 77 से 80, फिर से आपको क्या दे दिया गया है, एक स्वास्थ्य और दीर्घ जीवन ये लेख दे दिया गया, यानी कि अनसीन पैसेज पूरा, ठीक है। ये पूरा अनसीन पैसेज है, इसको ध्यान से पढ़िए पूरा, और इसी पे बेस्ड ये सारे क्वेश्चंस के आंसर हैं। बिल्कुल सिंपल आंसर इसके क्वेश्चंस हैं, आप आसानी से उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको आंसर बता देता हूँ। 77 का जो आंसर है वो है ए। देखिए किस तरीके से है, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ 77 पढ़ के। 78, 78 का जो आंसर है वो है बी, ठीक है। 79 का जो है वो है सी, 79 का क्या है, सी है। और 80 का जो है 80, इसका जो आंसर है वो है डी, ठीक है। तो ये पूरे किससे है, अनसीन पैसेज पे बेस्ड हैं। फिर से आपको गद्यांश 1, गद्यांश 2 ये सारे दिए गए हैं, इनमें बिल्कुल सिंपल हैं, आप आसानी से इनके सबके क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हैं एक बार गद्यांश को ध्यान से पढ़ के, ठीक है। पढ़िए आप इन्हें ध्यान से, इनके मैं नहीं समझता हूँ यहाँ बताने की ज़रूरत है आंसर, आप इस इजीली इनको सॉल्व कर सकते हैं। फिर से मैं आपको यही चीज़ दोहरा रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने सीसेट का पेपर आपको बताया किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, कितने प्रकार के इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबकी मैंने आपको 1 टू 100 तक चर्चा की। उम्मीद करता हूँ आपको एक पता लगा होगा ओवरव्यू कि किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, कहाँ कहाँ से आपको टॉपिक कवर करने हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ और उसमें बताएंगे, स्ट्रेटजी के बारे में चर्चा करेंगे, कट ऑफ एनालिसिस के बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं अपने अगले वीडियोज़ में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।